हेलो दोस्तों, एक बार मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज की मेरी वीडियो coreldraw के ऊपर है। आज मैं आपको coreldraw में एक लोगो बनाना सिखाऊंगा। आप देख सकते हैं मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर इस तरीके से लोगो हम कैसे डिज़ाइन करेंगे, corel में हम ऐसा लोगो किस तरीके से डिज़ाइन करेंगे, मैं आपको वो बताने जा रहा हूँ। तो देखिए आप मेरा वीडियो। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर करिएगा और दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर छोड़िएगा और दोस्तों एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों मैं आपको ले चलता हूं अब अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। आप देख सकते हैं मैंने coreldraw ओपन किया हुआ है और coreldraw में आप देखेंगे कि मेरे लेफ़्ट हैंड की तरफ मेरे लेफ़्ट हैंड की तरफ एक टूल बॉक्स है। इस टूल बॉक्स से आपको फ्री हैंड टूल को सेलेक्ट करना है। फ्री हैंड टूल पे आप क्लिक करेंगे। फ्री हैंड टूल पे क्लिक करने के बाद आप एक लाइन ड्रॉ करेंगे और लाइन आप कंट्रोल के साथ ड्रॉ करेंगे तो आपकी लाइन बिल्कुल सीधी आएगी। कंट्रोल प्लस माउस की लेफ्ट क्लिक, लाइन बिल्कुल ड्रॉ सीधी ड्रॉ करनी है दोस्तों। लाइन को ड्रॉ करने के बाद आपको इसको सेलेक्ट टूल से सेलेक्ट करना है और आपको सेव टूल लेना है। सेव टूल लेंगे आप। सेव टूल पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे बीच में एक पॉइंट बना लेंगे लाइन के मिड पॉइंट पे। पॉइंट बनाने के बाद सभी को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आप क्या करेंगे, इस पॉइंट पे राइट क्लिक करके टू कर्व कर देंगे। टू कर्व करने के बाद आप इस पॉइंट को हटा देंगे और इस पॉइंट को पकड़ के ऊपर की तरफ ड्रैग कर देंगे हल्का सा, तो आप देखेंगे कि कर्व बन जाएगा। इसी तरीके से आपको लाइन की स्टार्टिंग में कर्व बना लेना है और आपको लाइन के पीछे बिल्कुल आपको जो लाइन बिल्कुल सीधी थी ना वो आपको कर्व में कन्वर्ट करनी है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने लाइन को कर्व में कन्वर्ट कर दिया है। उसके बाद सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, लाइन पे क्लिक करेंगे। लाइन पे क्लिक करने के बाद आप क्या करेंगे, अपने कीबोर्ड से प्लस की दबाएंगे। दोस्तों प्लस से क्या होता है, जो हमारी ऑब्जेक्ट होता है वो कॉपी हो जाता है। तो कॉपी करने के बाद मैं इसको कॉपी करूंगा। कॉपी करने के बाद डाउन एरो की से इसको नीचे की तरफ मैं ड्रैग कर दूंगा। नीचे की तरफ ड्रैग करने के बाद आपको सेव टूल लेना है और इसको ऊपर की तरफ मैच कर देना है। मैच करने के बाद आप देखेंगे जो लाइन है हल्का सा कर्व हमारा कम हो चुका है। इस कर्व को बढ़ा देना है। तो इस पॉइंट को पकड़ के ऊपर करूँगा मैं, इस पॉइंट को पकड़ के नीचे किया और इस तरीके से दोस्तों आप देखेंगे कि ये जो मिड पॉइंट है ना, इसको पकड़ के मैं हल्का सा ऊपर और कर दूंगा क्योंकि मुझे कर्व अच्छे से अच्छा देना है। कर्व बनाने के बाद में आप देखेंगे जो लाइन का जो पीछे का पॉइंट है उसको पकड़ के आप हल्का सा और आगे कर देंगे तो आप देखेंगे कि कर्व हमारा मैच करेगा ऊपर वाली लाइन से। अब ये लाइन हमारी कर्व में कन्वर्ट हो चुकी है, दोनों लाइन कर्व में कन्वर्ट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे एक लाइन और खींचनी है अपने फ्री हैंड टूल से। लाइन खींचने के बाद ये सेव मेरी क्लोज हो चुकी है क्योंकि मुझे कलर फिल करना है। अपने स्मार्ट टूल पे क्लिक करना है। स्मार्ट फिल टूल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ वाइट कलर है, वाइट कलर पे सेलेक्ट करके आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे सेफ्रॉन कलर केसरिया, और यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो आप देखेंगे कि इसमें केसरिया कलर फिल हो जाएगा। दोस्तों ये मैंने क्लोज इसलिए किया था ताकि मैं कलर फिल कर सकूँ। सेलेक्ट कर लेंगे आप सेलेक्ट टूल से। सेलेक्ट करने के बाद आप क्या करेंगे, आप इसको जो आपका कर्व में कन्वर्ट हुआ है, ये आउटर लाइन आई रही थी, आउटर लाइन को यहाँ से रिमूव कर देंगे और इसको यहाँ से नीचे कर लेंगे और इसको कर दूंगा मैं डिलीट। डिलीट करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे मेरा कर्व बनकर तैयार हो चुका है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, कर्व मेरा बिल्कुल बनकर तैयार हो चुका है। इसके बाद आपको क्या करना है, एक अपने प्लस की से इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद मैं इसको पीछे की तरफ उठाकर रख दूंगा क्योंकि मुझे यहाँ पे हल्का सा दोस्तों इफेक्ट देना है। अब देखिए इफेक्ट मैं कैसे दूंगा। यहाँ पे मैं कलर को हटा दिया इस वाले पॉइंट से, जो कलर यहाँ पे फिल था। कलर को हटाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसके अंदर आपको वाइट, इसके अंदर हम वाइट कलर को फिल करेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको ये सेलेक्ट कर लेनी है, बिल्कुल मिड पॉइंट पे आनी चाहिए ताकि देखने में थोड़ी अच्छी लगे। हल्का सा और मैं रोटेट करूँगा, ऊपर की तरफ मैंने रोटेट किया, बस अब देखिए इस तरीके से ये मेरी लाइन फिक्स हो चुकी है। इतना काम करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ से स्मार्ट टूल लेना है। स्मार्ट टूल लेने के बाद यहाँ पे आपका शेफ्रॉन कलर है, यहाँ से आपको वाइट कलर ले लेना है। वाइट कलर लेने के बाद और आपको यहाँ पे क्लिक कर देना, तो यहाँ पर वाइट फिल हो जाएगा। सेलेक्ट टूल पे क्लिक करेंगे और दोस्तों, और ये हमारा जो एक्स्ट्रा पार्ट है ना, इसको मैं डिलीट कर दूंगा, इसको मुझे डिलीट करना है। डिलीट करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर आउटर लाइन है, इस आउटर लाइन को भी मैं रिमूव करूँगा, तो मैं इसको राइट क्लिक कर दूंगा, रिमूव हो जाएगी। इस तरीके से मेरा एक कर्व बनकर तैयार हो चुका है। इतना काम करने के बाद दोस्तों मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और मैं इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने फिल टूल पे जाना है, शॉर्ट की जी, आप अपने कीबोर्ड से जी की प्रेस करेंगे तो आपका ये फिल टूल है, ये टूल आपका सेलेक्ट हो जाएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि मैं इसको सेलेक्ट करके कलर दे सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों क्या करना है, आपको बीच में एक पॉइंट ले लेना है, आपका आपके दो दो बॉक्स तो पहले से तीसरा और ले लेना है, और यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है दोस्तों कलर यहाँ पर शेफ्रॉन केसरिया, और आपको स्टार्टिंग में करना है रेड, इस पर क्लिक करके मैं रेड सेलेक्ट किया। इसी तरीके से आपको पीछे भी सेलेक्ट करके रेड कलर ले लेना है। आप देखेंगे आगे और पीछे रेड कलर और बीच में सेफ्रॉन। इस तरीके से हमारा जो मैंने कर्व बनाया था ना, वो काफ़ी एकदम ग्रेडियंट लगेगा। मैंने इसमें ग्रेडियंट कलर भर दिया है।
दो से तीन कलर मिक्स मैंने कर दिए हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर जो दोस्तों मैंने सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद बीच में जो मैंने एक वाइट कलर का बनाया था वो हाइड हो चुका है, तो वहाँ पे मैंने सेलेक्ट करके वाइट कलर फिल कर दिया। अब दोस्तों मेरा ये बनकर तैयार हो चुका है एक पार्ट लोगो का। अब इसको मैं क्या करूँगा, सेलेक्ट करके ग्रुप कर दूंगा दोस्तों। कंट्रोल जी भी प्रेस कर सकते हैं आप, मैंने इसको ग्रुप कर दिया। ग्रुप करने के बाद फिर से सेलेक्ट किया और अपने कीबोर्ड से प्लस की को प्रेस करके मैंने इसकी कॉपी कर ली। कॉपी करके डाउन एरो की का यूज करके मैं इसको नीचे हल्का सा ड्रैग करूँगा और या इसका जो साइज जो है ना, इसके साइज को मैं हल्का सा छोटा कर दूंगा, बस इतना ही काफ़ी है। साइज को हम छोटा कर देंगे दोस्तों। अब देखिए ये मेरा सेकंड पार्ट बनकर तैयार हो चुका है लोगों का। हल्का सा मैंने रोटेट इसलिए कर दिया ताकि यहाँ पर गैप नहीं था, गैप आ जाए। इस तरीके से दोस्तों हम सेकंड स्टेप पर पहुँच चुके हैं। अब आपको फिर से दोनों को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, दोनों को सेलेक्ट करने के बाद आप अपने राइट क्लिक करेंगे और कंट्रोल जी फिर से प्रेस करेंगे तो दोस्तों ये दोनों फिर से एक ग्रुप बना दिए मैंने अब, ताकि मेरे को बार बार डिस्टर्बेंस ना हो। मैंने ग्रुप बना दी। ग्रुप बनाने के बाद आपको फ्री हैंड टूल से यहाँ पे सर्किल पे क्लिक करना है। आप सर्किल को एक ड्रॉ करेंगे। सर्किल को ड्रॉ करने के बाद आपका सर्किल सही तरीके से आए तो आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल और शिफ्ट यूज करेंगे। कंट्रोल शिफ्ट के प्रेस करके आप सर्किल सेलेक्ट करेंगे तो एकदम लेंथ और विड्थ उसकी सेम आएगी। इतना काम करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम सेट कर देंगे। आप देख सकते हैं मैंने सेट किया है बीच में देख। अब इसको सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए मुझे सेंटर देखना है। जैसे ही आप यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे ना प्लस पर, तो ये सेंटर में कन्वर्ट हो जाएगा। इसको मुझे पिक करना है सर्किल के अंदर, जो मेरा कर्व था उसके सर्किल को यहाँ पे पिक करना है और अपने माउस से इस तरीके से नीचे की तरफ खींच देना है। माउस को जब आप नीचे खींचेंगे दोस्तों लेफ्ट की से और राइट की छोड़ देंगे। मैं आपको दोबारा करके दिखा रहा हूँ। नीचे खींच के आपको लेफ्ट की को छोड़ना है और राइट की प्रेस करनी है तुरंत। लेफ्ट की छोड़ के राइट की तुरंत प्रेस करेंगे तो वो कॉपी हो जाता है। तो दोस्तों अब आप क्या करेंगे, अब आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल डी प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि सर्किल के चारों ओर हमारा जो कर्व है वो ऑटोमेटिक रोटेट करेगा कंट्रोल डी प्रेस करके। तो इस तरीके से लोगो हमारा लगभग बनकर तैयार हो चुका है। अभी थोड़ा सा कुछ पार्ट इसमें थोड़ा सा काम और बाकी है दोस्तों। तो इतना काम करने के बाद आप क्या करेंगे दोस्तों, ये जो मेरा वाइट सर्किल है मैंने जो अभी अंदर फिल किया था, कंट्रोल के साथ पेज अप की यूज करेंगे। मैं आपको बताऊं दोस्तों, कंट्रोल के साथ पेज अप से क्या होता है, एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट के ऊपर आता है और नीचे ले जाने के लिए कंट्रोल के साथ पेज डाउन। मैंने इसको पेज अप कर दिया और इसको सेलेक्ट कर दिया। आउटर लाइन हटाने के लिए मैंने क्लिक किया। अब इसके बाद क्या करना है, मैंने इसकी दोस्तों कॉपी करके यहाँ रख ली, इसकी मुझे ज़रूरत बाद में पड़ेगी इसलिए मैंने इसको कॉपी करके यहाँ रखा। अब आप अपने कीबोर्ड से इसकी जो आउटर लाइन है ना, मैं यहाँ पे आउटर लाइन करता हूँ दोस्तों। देखिए आउटर लाइन मैं यहाँ पे एट कर देता हूँ। एट करने के बाद आपको यहाँ से कलर देना है सेफ्रॉन, केसरिया जो अभी थोड़ी देर पहले दिया था। केसरिया कलर देने के बाद यहाँ से ओके कर देना है।
फिर से दोस्तों इसको क्या करना है, हमें कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद अपनी शिफ्ट की से इसको हल्का सा साइज बढ़ा देना है। मैंने इस सर्किल का साइज बढ़ा दिया। साइज बढ़ाने के बाद क्या करना है दोस्तों, आपको अपने कीबोर्ड से आप प्लस की यूज करेंगे और इसको कॉपी कर लेंगे। मैंने इसको कॉपी कर लिया और हल्का सा मैंने अंदर की तरफ एक सर्किल और ड्रॉ कर दिया। उसकी हमने आउटर लाइन एट दी थी, इसकी आउटर लाइन हम देंगे यहाँ से, कलर तो आपको सेफ्रॉन ही रखना है, यहाँ से फोर कर देंगे आउटर लाइन और यहाँ से जो तो स्टाइल है ना वो डॉट डॉट कर देंगे। डॉट डॉट स्टाइल सेलेक्ट करने के बाद ओके कर देंगे। तो इस तरीके से आपका यहाँ पर सर्किल बन जाएगा। अब दोस्तों इसको क्या करना है, ये मैंने क्यों लिया था, इसमें आपको कलर फिल करना है रेड। हल्का सा साइज मैंने और बढ़ा दिया, ज़रूरत पड़ेगी तो और बढ़ाएंगे। यहाँ से रेड फिल करने के बाद दोस्तों आउटर लाइन को रिमूव कर दूंगा। आउटर लाइन को रिमूव करने के बाद आपको जाना है बिट मैप पे। बिट मैप पे जाने के बाद कन्वर्ट टू बिट मैप पे क्लिक करना है, क्योंकि ये दोस्तों मेरी शेप है, मैं पहले इसको इमेज बनाऊंगा। कन्वर्ट टू बिट मैप, यहाँ से आपको कुछ नहीं करना, ओके कर देना है। जैसे ही आप ओके करेंगे, ये जो हमारी शेप थी ना, ये इमेज बन जाएगी। इमेज मैंने क्यों बनाया आप देख सकते हैं, मैं भी थोड़ी देर बाद बताऊंगा इमेज मैंने क्यों बनाया इसको। फिर से आपको क्या करना है दोस्तों, हल्का सा मैंने साइज यहाँ पर बढ़ाया, बिट मैप पे क्लिक करना है और आपको ब्लर पे जाना है। एक सेकंड, हाँ, बिट मैप पे क्लिक करना है और आपको ब्लर पे जाना है। यहाँ से सेकंड पॉइंट गेशियन ब्लर पे आपको क्लिक करना है। गेशियन ब्लर पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको एक बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पे हल्का सा पिक्सल आप और बढ़ा देंगे, थर्टी सेवन फोर्टी सेवन पिक्सल हल्का सा बढ़ाने के बाद आप यहाँ से प्रीव्यू देख सकते हैं, तो ये हमारा ब्लर में दिखाई देगा। देखिए मैं प्रीव्यू पे क्लिक किया तो ये ब्लर में कन्वर्ट हो गया। ब्लर में कन्वर्ट होने के बाद आपको क्या करना है, ओके, आप और इसको इंक्रीज कर सकते हैं और डिक्रीज भी कर सकते हैं। यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद मैंने इसको क्या करना है, इस सर्किल के ऊपर सेंटर से सेंटर मिलाकर रख देना है। देखिए ऑटोमेटिक सेंटर मैच करेगा वो, आपको कुछ नहीं करना। इसके बाद क्या करेंगे आप, अपने ये ऊपर की तरफ है, फिर से आप पीछे ले जाने के लिए क्या करेंगे, कंट्रोल के साथ मैं हल्का सा पहले इसको बड़ा करता हूँ और ज़रूरत पड़ेगी तो आप छोटा कर सकते हैं और भी इसको बड़ा कर सकते हैं साइज। हल्का सा मैंने इसको छोटा किया। आप अपने कीबोर्ड से पेज डाउन की प्रेस करेंगे तो जो ऑब्जेक्ट था ना वो पीछे की तरफ पहुंच जाएगा और जो पीछे वाली चीज़ थी वो आगे आ जाएंगी। कंट्रोल के साथ पेज डाउन, हल्का सा साइज मैंने और यहाँ पे इंक्रीज कर दिया। दोस्तों आपका लगभग लगभग लोगो बनकर तैयार हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से देख सकते हैं मैंने ये, अब मुझे हल्का सा इसमें ओम टाइप और करना है, मैं अभी करता हूँ। तो इतना काम हो चुका है दोस्तों हमारे लोगों का। आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल एफ इलेवन की प्रेस करेंगे, जैसे ही आप की कंट्रोल के साथ एफ इलेवन की प्रेस करेंगे आप देख सकते हैं साइड में एक आपका साइड बार ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको फॉन्ट पे क्लिक करना है और आपको फॉन्ट लेना है बिबडिंग्स। इसमें दोस्तों क्या होता है, लगभग सभी लोगो यहाँ मिल जाते हैं हमें। ओम का लोगो चाहिए या फिर कोई भी एरो, कुछ भी लोगो चाहिए आपको सभी लोगो मिल जाएंगे विंगडिंग्स में।
स्क्रॉल बार को हल्का सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है और आपको यहाँ से ओम, एक सेकंड दोस्तों, यहाँ पे मेरा अनक्लिक हो गया है, मुझे यहाँ पे वेबडिंग्स करना है और इसको पकड़ के नीचे की तरफ ड्रैग करना है। आप देखेंगे कि आपको ओम का सिंबल दिखाई दे जाएगा। ये ओम का सिंबल लेना है आपको यहाँ से और इंसर्ट कर देना है। ओम का सिंबल इंसर्ट होने के बाद आपके सामने ओम का सिंबल आ जाएगा। हल्का सा साइज बड़ा करना है। साइज बड़ा करने के बाद दोस्तों क्या करना है, आपको यहाँ पे सेफ्रॉन कलर यानी कि फिर से आपको इसको केसरिया कलर देना है, आउटर लाइन रिमूव कर देनी है और इसको, इसके साइज को हल्का सा हम छोटा करेंगे ताकि हम इस सर्किल के अंदर फिक्स कर सकें। अब मुझे ये ओम इसके अंदर लगाना है। तो दोस्तों देखिए मेरा जो ओम है ना, उससे पहले मैं एक चीज़ बता दूं, ये दोस्तों ये लाइन है ना, ये एक्स्ट्रा है लाइन, इस लाइन को मैं हल्का सा डिलीट कर देता हूँ। बस अब ये सही हो चुका है। इसको ओम को जो साइज हल्का सा छोटा करूँगा मैं। साइज को छोटा करने के बाद सर्किल के अंदर फिट करना है। हल्का सा और छोटा करेंगे दोस्तों, आप कितना भी स्मॉल कर सकते हैं, कितना भी बिग कर सकते हैं इसको अपने अकॉर्डिंग। बस इससे ज़्यादा मुझे नहीं करना है, इतना ही काफ़ी है। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, इतना काम करने के बाद जो मेरा लोगो है वो बनकर तैयार हो चुका है। बस मैं यहाँ पे इसको सेट कर देना है मुझे बिल्कुल सेंटर से सेंटर। आप देखिए मैं इसको छोटा करके दिखाता हूँ। कंट्रोल माइनस से छोटा होता है दोस्तों, कंट्रोल प्लस से बड़ा होता है। मैंने इसको ग्रुप कर दिया। अब देखिए मेरा ये लोगो बनकर तैयार हो चुका है। मैं इसको यहाँ पर सेट कर दूंगा अपने पेज पर। तो दोस्तों आपने इस वीडियो में जाना कि हम किस तरीके से CorelDRAW में कोई बेसिक डिज़ाइन या कोई बेसिक लोगो किस तरीके से हम ड्रॉ करेंगे। इस वीडियो में मैंने आपको एक ओम से संबंधित एक लोगो बनाना सिखाया है कि हम किस तरीके से लोगो बनाएंगे। ऐसे और भी वीडियो मैं दोस्तों लाता रहता हूँ। एक्सेल के ऊपर है, एम एस वर्ड के ऊपर है, टैली के ऊपर है, फ़ोटोशॉप के ऊपर है। तो आप वीडियो को ज़रूर देखिएगा, चैनल को Subscribe ज़रूर करिएगा। Thank you.